डियर स्टूडेंट, तो आज Solution Chapter से आपके लिए 10 MCQ क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो आपके इनकमिंग SA1 exam के लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, what is the molarity of a solution containing 10 gram of NaOH in 500 ml solution? 500 millilitre विलयन में 10 ग्राम NaOH घुला है तो विलयन की मोलरता क्या होगी? ठीक, अब किसी कंटेनर में सॉल्यूशन है, कोई सॉल्यूशन है भाई, 500 में एम एल है, ठीक, उसमें 10 ग्राम सोडियम हाइड्रोक्साइड घुला है, 10 ग्राम सोडियम हाइड्रोक्साइड घुला है। तो ये जो अब ये जो सॉल्यूशन बना उस सॉल्यूशन का मोलरता, मोलैरिटी क्या होगा, कैपिटल एम। तो capital M molarity, molarity equal to हम जानते हैं क्या होता है, number of mole of solute, विलेय के मोलों की संख्या, जिसको रिप्रेजेंट करते हैं एन से, एन सॉल्यूट, और सॉल्यूट की जगह कौन है जो घुल रहा है, जो कि है यहाँ पे मेरे पास एन ए ओ एच है, ठीक। और नीचे में क्या कहता है मोलरता में, नीचे में वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, विलयन का, विलयन का आयतन किसमें, लीटर में, लीटर में। तो चलिए ये देखते हैं। अब NaOH का मोल, NaOH का मोल नहीं है मेरे पास, मास है, गिवन मास है। तो गिवन मास को मोलर मास, गिवन मास से मोल बनाना आसान है। कैसे, given mass divided by molar mass. जब हम given mass divided by molar mass करते हैं तो निकल जाता है नंबर ऑफ मोल, ठीक। तो ज़रा कहीं पे हम साइड में ही चलिए, अगर साइड में निकालना है तो निकाल लीजिए। एन एन ए ओ एच निकालते हैं, एन ए ओ एच का मोलों की संख्या, गिवन मास दिया गया द्रव्यमान कितना है भाई, 10 ग्राम, और इसका by molar mass, N A O H का मोलर मास, तो ज़रा जोड़िए सबको। एन ए ओ एच का मोलर मास कैसे निकालेंगे, सोडियम का मास 23, ऑक्सीजन का 16 और हाइड्रोजन का 1, तो ये हो जाएगा दस बट्टा चालीस, ये हो जाएगा दस बट्टा चालीस, ठीक है ना, ग्राम पर मोल। क्या हो जाएगा ये, ग्राम पर मोल। तो ग्राम ग्राम कट गया, जीरो जीरो कट गया, एक बट्टा चार, तो एक बट्टा चार कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू फाइव हो जाएगा, है ना। कितना हो जाएगा ये, जीरो पॉइंट टू फाइव, और पर मोल ऊपर जाएगा तो ये क्या हो गया, मोल। तो एन ए ओ एच हमने कितना निकाला, जीरो पॉइंट टू फाइव मोल निकाल लिया। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, जो सॉल्यूशन है उसका वॉल्यूम आयतन कितना एम एल है भाई, 500 एम एल है, लेकिन हमको चाहिए किसमें, लीटर में।
तो लीटर में चाहिए तो क्या करेंगे, एम एल को थाउजेंड से थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। तो जब थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो थाउजेंड कहाँ चला जाएगा, ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा थाउजेंड। अब ये एम एल नहीं बल्कि ये लीटर हो गया, ठीक। तो चलिए सॉल्व करते हैं, है ना। और ये हो गया आपका पाँच दूनी दस और ये हो गया जीरो पॉइंट टू फाइव। हाँ, तो ये आंसर क्या हो गया आपका जीरो पॉइंट, अब ये zero point two five multiply होगा टू से तो क्या होगा जीरो पॉइंट फाइव, और ये हो गया मोल और लीटर चला जाएगा ऊपर, तो जीरो पॉइंट फाइव मोल और लीटर हो जाएगा ऊपर। इसी को शॉर्ट में हम क्या लिख सकते हैं, zero point five zero capital M. Option मेरा कौन सा है, तो zero point five mole per litre, option C. चलिए क्वेश्चन है, what will be the molarity of 30 ml of 0.5 M H two S O four solution diluted to 500 ml। तीस एम एल जीरो दशमलव पाँच M H two S O four को तनुकरण यानी डाइल्यूट करने पर 500 एम एल किया गया, तो नए विलयन की मोलरता क्या होगी। एक सॉल्यूशन है, एक सॉल्यूशन है जिसका वॉल्यूम कितना है 30 एम एल और उसकी मोलैरिटी कॉन्सेंट्रेशन कितनी है जीरो दशमलव पाँच, ठीक है। अब इसको जो है सो डाइल्यूट किया गया, इसको इसमें पानी मिलाया गया, इसमें क्या किया गया, एक सॉल्यूशन है थर्टी एम एल, किस पावर का, जीरो दशमलव पाँच एम पावर का। अब इसमें पानी मिला गया, पानी मिलाने के बाद जो कितना, कितना तक पहुंचाया गया इसके वॉल्यूम को, अब इसके वॉल्यूम को 500 एम एल तक ले गया गया, ठीक है। तो कह रहा है पानी मिला दिया गया, अब इसका कॉन्सेंट्रेशन चेंज हो जाएगा, तो फाइनल जो सॉल्यूशन बना उसका कॉन्सेंट्रेशन मोलैरिटी में क्या होगा, ठीक। एक वॉल्यूम है, दूसरा वॉल्यूम है, डाइल्यूशन से पहले, तनुकरण से पहले एक वॉल्यूम है, इसको मानेंगे we one. जो डाइल्यूट करने के बाद, पानी मिलाने के बाद जो वॉल्यूम बना वो बन, वो हो गया फाइनल वॉल्यूम, उसको मानेंगे we to. Dilution से पहले वाला सॉल्यूशन का पावर दिया हुआ है कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है, इसको मानेंगे मोलैरिटी में है तो इसको मानेंगे एम वन, ठीक। और डाइल्यूट करने के बाद जो सॉल्यूशन बना उसका मोलैरिटी पूछ रहा है, यानी कि हमको फाइनल कॉन्सेंट्रेशन यानी एम टू पूछ रहा है। तो इस तरह का क्वेश्चन जब भी आएगा तो उसके लिए हम लोग क्या फॉर्मूला यूज करेंगे, मोलैरिटी इक्वेशन, मोलरता समीकरण, जो क्या कहता है मोलरता समीकरण M one V one equal to M two V two कहता है, है ना। इस तरह का क्वेश्चन कि कुछ सॉल्यूशन था उसको डाइल्यूट किया गया, पानी मिलाया गया, इतना तक पहुंचाया गया, है ना, तो उसकी मोलरिता क्या होगी या फाइनल वॉल्यूम कितना होगा। तो इसमें चार टर्म है, M one V one, M two V two है। चार में से इस क्वेश्चन में, किसी क्वेश्चन में कोई भी तीन टर्म दिया रहेगा। जैसे इस क्वेश्चन में तीन टर्म दिया हुआ है, कौन दिया हुआ है, ये thirty M L V one दिया हुआ है, है ना, एम वन दिया हुआ है, इसका पावर दिया हुआ है, एम टू दिया हुआ है, सॉरी we to दिया हुआ है, और पूछ क्या रहा है, एम टू पूछ रहा है, मोलैरिटी, फाइनल सॉल्यूशन का मोलैरिटी पूछ रहा है, ठीक है। उसी तरह बैठा देंगे इस पर, है ना। तो एम वन, एम वन कौन ले गया, एम वन हो गया जीरो पॉइंट फाइव, दोनों तरफ मोलैरिटी है, यूनिट लिखने की ज़रूरत नहीं है। V one, V one thirty M, ये भी एम एल में है, ये भी एम एल में है, तो दोनों तरफ एम एल एम एल कट जाएगा, लीटर बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो थर्टी ये हो गया we one, M to हमको पूछ ही रहा है, है ना। तो we to किधर ले गया, we to हो गया फाइव हंड्रेड एम एल, है ना। तो we to हो गया, इसके साथ मल्टीप्लाई है तो नीचे चला जाएगा फाइव हंड्रेड, ठीक, जीरो जीरो और कुछ, ये डेसिमल उड़ेगा तो नीचे में दस आएगा, दस आएगा तो पाँच दूना दस होगा, तो ये बचेगा एम टू इक्वल टू तीन बट्टा सौ हो जाएगा। तो तीन बट्टा सौ हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, zero point zero three M हो जाएगा, यही हो जाएगा। तो चलिए ऑप्शन कौन सा हो गया, ऑप्शन मेरा बी हो गया, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा क्वेश्चन है, the molality of six four eight gram of pure water is, 648 gram शुद्ध जल की मोललता, इस बार मोललिटी है, मोललता क्या होगी, ठीक है ना। तो डायरेक्ट फार्मूला पे हम लिखते हैं मोलालिटी, मोलालिटी को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, स्मॉल एम से। ये है मोलालिटी, जो क्या कहता है, ऊपर में कहता है सॉल्यूट का, ऊपर में कहता है सॉल्यूट के मोलों की संख्या, है ना, एन सॉल्यूट, एन सॉल्यूट, और नीचे में कहता है मोलालिटी में, नीचे में कहता है mass of solvent, mass of solvent, solvent का मास, मास ऑफ सॉल्वेंट, ये किसमें, केजी में, यही ना कहता है फार्मूला। अच्छा, अब देखिए 648 ग्राम शुद्ध जल, शुद्ध जल है, उसमें कुछ मिला हुआ नहीं है, मतलब उसको इसमें सॉल्यूट है ही नहीं। अगर कोई है, अगर इस, इसका मतलब शुद्ध जल है, इसका मतलब शुद्ध जल जो है उसमें सॉल्यूट भी, सॉल्यूट को भी मानेंगे, पानी को ही सॉल्यूट मानेंगे, सॉल्वेंट को ही, आ, सॉल्वेंट भी पानी को ही मानना होगा। दोनों सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों क्या है, पा, पानी ही है, क्योंकि शुद्ध जल है, इसमें कोई कुछ मिला हुआ नहीं है, बस उसकी मात्रा 648 ग्राम है, ठीक। तो एन सॉल्यूट, फिर वही एन सॉल्यूट, एन के जगह सॉल्यूट कौन है, पानी है। मास ऑफ सॉल्वेंट किसका है, वाटर है, केजी में चाहिए, ठीक है ना। तो एन, पानी के मोलों की संख्या, तो पानी के मोलों की संख्या, पानी का दिया गया दर मात्रा, तो पानी का दिया गया मात्रा कितना है, 648 ग्राम, है ना।
बट्टा give mole, number of mole क्या होगा अभी बताएं, given mass divided by molar mass, given mass divided by molar mass. चलिए इसको हम इधर कर लेते हैं। हमको चाहिए एन एच टू ओ चाहिए, एच टू ओ के मोलों की संख्या चाहिए, तो गिवन मास 648 ग्राम। अब वाटर का मोलर मास क्या होगा एच टू ओ का, हाइड्रोजन एक गुना दो हाइड्रोजन, ऑक्सीजन का 16, तो 648 ग्राम बट्टा छः सौ सोलह दो अठारह। अब molar mass, H two O का मोलर मास का यूनिट क्या होगा, ग्राम पर मोल, ठीक है ना। तो ये जो कटेगा आपका अठारह तिया चौवन, अठारह तिया चौवन, छः चार दस, एक सौ आठ, तो अठारह पंचे नब्बे, अठारह छक्के एक सौ आठ, ये छत्तीस हो गया, ग्राम ग्राम कट गया, तो आया आपका छत्तीस पर मोल, ऊपर चला जाएगा तो मोल हो गया, ठीक। तो इसके जगह हम क्या लिख दें, इसके जगह हम लिख दें छत्तीस मोल, ठीक। अब पानी का, अब पानी का मात्रा, तो पानी का मात्रा कितना है भाई, mass of solvent in KG, है ना। पानी की मात्रा है कितनी, तो 648 ग्राम है, जो कि सॉल-, सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों पानी ही है। तो, अ, पानी का मात्रा 648 ग्राम, लेकिन किस में चाहिए, केजी में चाहिए, तो ऊपर में क्या करना होगा, हज़ार से गुना करना होगा, ठीक है ना। तो, तो अब ये हो गया, अब ये हो गया केजी हो गया, है ना। तो फिर वही इस बार 36 है, तो 36 यानी कि इस बार किससे कटेगा ये, हम्म, इस बार किससे कटेगा भाई, आ, चलिए 36 और 648 जो कटेगा मैं डिवाइड कर लेता हूँ, आपका 55.5 मोल पर केजी, जिसको हम शॉर्ट में क्या लिख सकते हैं, 55.5 small M molality. Mole per litre होगा तो कैपिटल एम, मोल पर केजी होगा तो स्मॉल एम। तो मेरा ऑप्शन कौन सा हो गया, ऑप्शन मेरा बी। क्वेश्चन है, the law indicates relationship between solubility of gas in liquid and pressure is. द्रव में गैस की विलेयता तथा इसका दाब के साथ संबंध को दर्शाता है कौन सा नियम, राउल्ट का नियम, हेनरी का नियम, वेंट हॉफ का नियम या कोई नहीं। तो सीधा सीधा आपको दिमाग में आंसर आ गया होगा कौन सा है, ठीक। द्रव में गैस की विलेयता, सॉल्यूशन है, लिक्विड है, उसमें क्या घुलाना है, गैस घुलाना है, है ना। कोल्ड ड्रिंक सबसे बेस्ट एग्जाम्पल, कोल्ड ड्रिंक का ढक्कन खोलते हैं आवाज़ आती है, उसमें गैस घुली रहती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस घुली रहती है, है ना। अब कार्बन डाइऑक्साइड गैस कितना घुलेगा, जितना हम उस पर प्रेशर डालेंगे। कार्बन डाइऑक्साइड कितना घुलेगा, जितना हम उस पर प्रेशर डालेंगे, है ना। तो है ना, तो कितना घुलेगा, उतना ही ज़्यादा घुलेगा, ज़्यादा घुलेगा मतलब लिक्विड में उसका मोल फ्रैक्शन, उसकी मात्रा यानी उसकी मात्रा यानी mole fraction, number of mole उसका ज़्यादा होगा, उसका नंबर ऑफ मोल क्या होगा, ज़्यादा होगा, है ना। ज़्यादा घुलेगा तो लिक्विड में उसका, उस गैस की मोल फ्रैक्शन क्या होगी, ज़्यादा होगी। तो प्रेशर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, लिक्विड में गैस के मोल फ्रैक्शन के बराबर होगी, होगी ना। Pressure of gas is directly proportional to the mole fraction of gas in solution. अब प्रोपोर्शन साइन हटेगा तो कौन आएगा यहाँ पे, यहाँ पे आएगा के एच, जिसका नाम है हेनरी कांस्टेंट। तो इसका मतलब ये किस नियम से है भाई, हेनरी के नियम से है। बच्चे कंफ्यूज करेंगे रॉल्ट के नियम के साथ, तो कभी भी कंफ्यूज मत करना रॉल्ट के नियम से, है ना। जहाँ भी विलेयता आएगा, सॉल्युबिलिटी आएगा, सॉल्युबिलिटी आएगा लिक्विड में गैस का, वहाँ सीधा सीधा जो है सो हेनरी का नियम लगाना है, ठीक। रॉल्ट का नियम क्या कहता है कि जब कोई सॉल्यूशन में, जब कोई सॉल्यूशन है जिसमें दो कंपोनेंट है ए और बी, दो लिक्विड ए और बी आपस में मिक्स है, तो रॉल्ट का कहता है कि जो है सो अब इसका ए का ए का pressure, vapour pressure, partial vapour pressure P A, B का partial pressure vapour pressure P B. तो कहता है पार्शियल वेपर प्रेशर यानी कि ए का कहलाएगा पी ए, वो कहलाता है directly proportional to the mole fraction of constituent, है ना, that constituent. तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या आता है, पी ए बराबर पी not a आता है, ये आता है, ठीक है। तो पी ए क्या है, आंशिक दाब है, पार्शियल वेपर प्रेशर है, ए का या बी का पार्शियल वेपर प्रेशर है। तो हमको यहाँ पे पार्शियल वार्शियल नहीं है, सीधा लिखा है द्रव में गैस की विलेयता, हेनरी नियम। पार्शियल प्रेशर आएगा तो जो है सो वहाँ पे रॉल्ट का नियम वगैरह सोचेंगे। चलिए पांचवा क्वेश्चन है, among the following substances the lowest vapour pressure exerted by, किस पदार्थ द्वारा वाष्पीय दाब सबसे कम होगा, किस पदार्थ का वाष्प दाब वेपर प्रेशर सबसे कम होगा। सबसे कम उसी का होगा जिसका जो सबसे कम वोलाटाइल होगा, जो सबसे कम वाष्पशील होगा, उड़नशील होगा। सबसे कम वाष्पशील उड़नशील कौन होगा, जो सब, जिसकी डेंसिटी सबसे ज़्यादा है, जो सबसे गाढ़ा लिक्विड है, है ना, जिसके अणुओं के बीच, जिसके अणुओं के बीच स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, है ना। तो देखिए जल है, अल्कोहल है, ईथर है, मरकरी है। ऑप्शन आपके सामने क्लियर हो गया होगा। मरकरी मेटल है, लिक्विड स्टेट में है, थर्मामीटर में यूज होता है। इस तीनों की अपेक्षा सबसे ज़्यादा डेंसिटी इसी का है। तो वेपर, तो वेपर सबसे कम किसका बनेगा, इस तीनों में मरकरी का बनेगा। तो ऑप्शन हो गया आपका पारा मरकरी हो जाएगा सबसे कम, ठीक। चलिए सबसे अधिक कहता तो जो सबसे ज़्यादा वोलाटाइल है, जो सबसे ज़्यादा उड़नशील है, जो सबसे ज़्यादा वेपर बनेगा वो होगा तीनों में। तो तीनों में सबसे ज़्यादा वोलाटाइल जो है सो कौन है भाई, तीनों में सबसे ज़्यादा वोलाटाइल ईथर है, है ना, क्योंकि ईथर, ईथर हमारा ये होता है, पानी हमारा एच ओ एच होता है, अल्कोहल मेरा आर ओ एच होता है, है ना। अल्कोहल के अणु, अल्कोहल के अणु आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा जुड़े रहते हैं। किस बॉन्ड से? हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा, ठीक है ना। उसी तरह वाटर के मॉलिक्यूल्स भी आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा जुड़े रहते हैं, जिनके अणुओं के बीच अट्रैक्शन ज़्यादा है, फोर्स ज़्यादा है, ठीक। ईथर में ये हाइड्रोजन बॉन्ड एब्सेंट है, एच तो है नहीं, तो हाइड्रोजन बॉन्ड जो है सो एब्सेंट है, इस वजह से ईथर के अणुओं के बीच लगने वाला बल जो है सो अंतराण्विक बल जो है सो कमज़ोर है, कमज़ोर है तो जल्दी जो है सो उड़न, ज़्यादा उड़नशील है, ज़्यादा उड़नशील है, ज़्यादा वेपर बनेगा, ज़्यादा वेपर प्रेशर होगा, ठीक है। तो सबसे कम ये, सबसे ज़्यादा ईथर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the system that forms maximum boiling azeotrope is, किस निकाय में उच्चतम समक्वथनांकी मिश्रण बनेगा? समक्वथनांकी मिश्रण, एजियोट्रॉप क्या होता है? एजियोट्रॉप्स भाई, तो एजियोट्रॉप्स क्या होता है भाई? एजियोट्रॉप मतलब समक्वथनांकी, क्वथनांक मतलब बॉइलिंग पॉइंट, सम मतलब कांस्टेंट। ऐसा मिक्सचर, ऐसा मिक्सचर जिसका बॉइलिंग पॉइंट क्या हो? कांस्टेंट हो। कांस्टेंट का मतलब, अच्छा, हम जानते हैं कि जो, जो भी लिक्विड है, जो भी लिक्विड है अलग अलग हर लिक्विड का अपना बॉइलिंग पॉइंट होता है। हर लिक्विड का क्या होता है? अपना बॉइलिंग पॉइंट होता है। अगर दो लिक्विड ए और बी को मिक्स कर दिए और दोनों को हीट कर रहे हैं, मिश्रण को हीट कर रहे हैं, तो क्या होगा जनरली? जनरली क्या होता है, जो, जो ज़्यादा भोला, जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम है वो पहले जो है सो उड़ जाएगा, है ना। जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है वो बर्तन में रह जाएगा, वो बाद में जो है सो उड़ेगा, यही होता है। लेकिन एजियोट्रॉप क्या होता है? लेकिन एक ऐसा मिश्रण, एक ऐसा मिश्रण होता है जो जब उड़ेगा तो दोनों उड़ेगा, जिसका बॉइलिंग पॉइंट जीनों का, जो ये ए और बी कुछ इस रेशियो में मिलाया जाता है कि उस रेशियो में दोनों का बॉइलिंग पॉइंट सेम हो जाता है। जैसे 95% अल्कोहल के बारे में कहा जाता है, 95% अल्कोहल यानी कि 95 एम एल अगर अल्कोहल है और 5 एम एल अगर वाटर है, तो ये जो मिश्रण होगा वो एजियोट्रॉप का एग्जाम्पल है। इस यानी कि इस मिश्रण को जब हम लोग हीट करेंगे तो उड़ेगा तो दोनों एक साथ उड़ेगा, अल्कोहल और वाटर दोनों एक साथ उड़ेगा, तो दोनों जो एक साथ उड़ेगा वेपराइज होगा, तो जो वेपर में आएगा, वेपर, वेपर में, तो दोनों वेपर में भी कंपोजिशन क्या होगा, दोनों का कंपोजिशन सेम होगा। जब दोनों एक साथ उड़ेगा तो liquid as well as vapour में दोनों का कंपोजिशन क्या होगा, सेम होगा। तो इस हिसाब से दोनों को सेपरेट करना मुश्किल होगा। इसी को बोलते हैं समक्वथनांकी मिश्रण एजियोट्रॉप। अब एजियोट्रॉप जो है सो दो तरह का, ठीक है ना, मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप और एक होता है मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप, ठीक है ना। मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप में कौन आएगा भाई?
मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप में, मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप में वो आएगा जो रॉट्स, ऐसा मिश्रण जो, जो रॉट्स लॉ से, जो रॉट्स लॉ से क्या दिखाता है, जो रॉट्स लॉ से निगेटिव डेविएशन दिखाता है। क्या दिखाता है भाई? नेगेटिव डेविएशन, है ना। हम जानते हैं कि आइडियल सॉल्यूशन, आइडियल सॉल्यूशन जो रॉट्स लॉ को फॉलो करता है, नॉन आइडियल सॉल्यूशन जो रॉट्स लॉ को फॉलो नहीं करता है। अब जो नॉन आइडियल सॉल्यूशन जो रॉट्स लॉ को फॉलो नहीं करता है वो दो डेविएशन दिखाता है, एक पॉजिटिव डेविएशन, एक पॉजिटिव डेविएशन जिसका वेपर प्रेशर, जिसका वेपर प्रेशर रॉट्स लॉ के वेपर प्रेशर से, ये है रॉट्स लॉ का वेपर प्रेशर, उसके वेपर प्रेशर से ज़्यादा आ जाता है, तो ये दिखाता है पॉजिटिव डेविएशन, है ना। दूसरा दिखाता है negative deviation from Raoult's law, है ना। ये रॉट्स लॉ का वेपर प्रेशर है, उससे अगर वेपर प्रेशर कम आता है तो उसको बोलते हैं negative deviation from Raoult's law. Positive deviation और negative deviation from Raoult's law, ठीक। तो एक दिख-, एक दिखाएगा मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप, एक दिखाएगा नेगेटिव, अ, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप्स। तो कौन क्या दिखाएगा? अच्छा, तो पॉजिटिव डेविएशन ये देखिए मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप है ना। तो मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप देखिए, पहले ये ज़रा समझते हैं पॉजिटिव डेविएशन किस तरह का लिक्विड दिखाता है, नेगेटिव डेविएशन किस तरह का लिक्विड दिखाता है। तो हम याद कीजिए पॉजिटिव डेविएशन यानी कि रॉट्स लॉ का जो, रॉट्स लॉ का जो, रॉट्स लॉ के हिसाब से जो वेपर प्रेशर है, वेपर प्रेशर है उसके वेपर प्रेशर से ज़्यादा हो जाता है। तो क्यों ज़्यादा हो जाता है याद कीजिए, है ना, कि अगर हम, अगर दो लिक्विड है, अगर दो लिक्विड है ए और बी लिक्विड है, है ना, अब दोनों को जो है सो मिक्स कर दिए, दोनों को मिक्स कर दिए, तो दोनों के बीच जो है सो अब जो बॉन्ड बन गया, अब जो बॉन्ड बन गया दोनों के बीच वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बन गया। तो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनने के, तो ए और बी मिक्स करने के बाद ए और बी के बीच इंटरेक्शन मैक्स ज़्यादा है बनिस्पत जब ये प्योर था, जब ये अकेला था, यानी ए का ए के साथ इंटरेक्शन, या जब ये बी प्योर था, बी का बी के साथ इंटरेक्शन कमज़ोर था। लेकिन जब दोनों मिक्स कर दिए, अब इंटरेक्शन किसके बीच हो गया, ए बी, जो मॉलिक्यूल बन गया ए बी मॉलिक्यूल। अब ए और बी के बीच का जो इंटरेक्शन है अगर ये स्ट्रॉन्ग बनेगा मोर देन ए ए या ए बी के इंटरेक्शन से, बंधन से मजबूत बंधन बन गया ए और बी के बीच, तो क्या होगा, अब इसको बॉयल करने के लिए इसका बॉइलिंग पॉइंट इस लिक्विड का बढ़ जाएगा। अब इसको बॉयल करने के लिए मैक्सिमम टेम्परेचर देना पड़ेगा, देना पड़ेगा, ठीक है। तो ठीक है ना, तो तो इसका, तो इस तरह का, इस तरह का लिक्विड का जब जहाँ पे इंटरेक्शन ए बी का अधिक हो जाए ए ए और बी ई बी से, तो इस तरह का वेपर प्रेशर इसका कम आएगा। कम आएगा मतलब निगेटिव डेविएशन शो करेगा, ठीक है, ठीक है ना। अच्छा, तो और इसको बॉयल करने के लिए क्या करना होगा, मैक्सिमम टेम्परेचर तक ले जाना होगा इसको। तो इसी को बोलते हैं मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप। ऐसे मिक्सचर जो निगेटिव डेविएशन शो करते हैं राउल्ट्स लॉ से, तो वैसे मिक्सचर शो, अ, क्या, अ, क्या प्रदर्शित करते हैं, मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप, जिसको बॉयल करने के लिए अब ज़्यादा हाई टेम्परेचर की ज़रूरत है। दूसरा अगर पूछता मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप, तो वो कौन दिखाता, मिनिमम बॉइलिंग, जिसको कम बॉयल करने पे ही क्या हो जाए, वो बॉयल हो जाए टेम्परेचर पे, ठीक। तो मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप कौन दिखाता, जहाँ पे इंटरेक्शन ए ए और बी बी का इंटरेक्शन ग्रेटर देन है किससे, मिक्स करने के बाद जो बना ए बी इंटरेक्शन। तो ए बी इंटरेक्शन मिक्स करने के बाद अगर कमज़ोर इंटरेक्शन होगा तो कमज़ोर बॉन्ड होगा, तो हल्का हीट देने के बाद ये क्या हो जाएगा, बॉयल हो जाएगा, बॉयल हो जाएगा तो ज, ज, बहुत ज़्यादा बॉयल हो जाएगा, जल्दी वेपर बनेगा, मतलब इसका वेपर प्रेशर क्या होगा, पॉजिटिव होगा, है ना। तो पॉजिटिव डेविएशन शो करने वाला लिक्विड क्या होगा, मिश्रण क्या होगा, वो क्या शो करेगा, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप शो करेगा, जिसको कम टेम्परेचर दे करके ही क्या हो जाता है, वो बॉयल हो जाता है। निगेटिव डेविएशन शो करने वाला लिक्विड मिश्रण क्या होगा, जिसको बॉयल करने के लिए हाई टेम्परेचर चाहिए, वो शो करेगा मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप। अब मेरे पास ऑप्शन ये है यहाँ पे, तो हमको देखना है इसमें मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप पूछ रहा है, तो मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप यानी कि सबसे ज़्यादा निगेटिव डेविएशन कौन शो करेगा, सबसे ज़्यादा निगेटिव डेविएशन वही शो करेगा जिसके अणुओं के बीच, जिसके अणुओं के बीच हाई इंटरेक्शन है, सबसे ज़्यादा हाई इंटरेक्शन है। इंटरेक्शन हाई होगा ए और बी लिक्विड के बीच, उसको बॉयल करने के लिए हाई टेम्परेचर चाहिए, मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप शो करेगा। तो हमको देखना है इसमें जो है सो किसके अणुओं के बीच सबसे हाई इंटरेक्शन होगा, ठीक। तो ज़रा एसीटोन, इसमें एसीटोन और क्लोरोफॉर्म को ज़रा अगर हम देखें, एसीटोन और क्लोरोफॉर्म को, तो एसीटोन आपका ये फार्मूला एसीटोन आपका ये हुआ, ठीक। और दूसरा क्लोरोफॉर्म जो है C H C, C H C L three formula होता है क्लोरोफॉर्म का, दीदी से मांग लो जाओ। तो इसके बीच देखें हम जरा, एसीटोन और क्लोरोफॉर्म के बीच क्या है, ये सी ओ माइनस प्लस यहाँ सी एच, सी के पीछे तीन तीन सी एल है, बहुत हाई इलेक्ट्रोनिगेटिव तीन तीन को लगा हुआ है, तो ये हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, ये माइनस और ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो इस हिसाब से जो है सो ये दोनों के बीच क्या हो जाएगा, बॉन्ड बनेगा, हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा, जो बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा, ठीक है। इतना इंटरेक्शन बॉन्ड, इतना हाई, इतना जो है सो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड जो है सो इथेनॉल एसीटोन इस दोनों के बीच या इस दोनों के बीच नहीं बनेगा, ठीक है ना। देख रहे हैं नॉर्मल हेक्सेन नॉर्मल हेप्टेन है, सिंपल हाइड्रोकार्बन है, किसी तरह का कोई बॉन्डिंग इन दोनों के बीच हाइड्रोजन बॉन्डिंग वगैरह का संभावना नहीं है। कार्बन डाइसल्फाइड न्यूट्रल मॉलिक्यूल है कि कोई जो है सो इसके साथ हाइड्रोजन बॉन्ड का चांस नहीं बनता है। सबसे मैक्सिमम हाइड्रोजन बॉन्ड जो बनेगा इसके बीच। अब इस मिक्सचर को उड़ाने के लिए, बॉयल करने के लिए बहुत हाई टेम्परेचर चाहिए, इसको तोड़ने के लिए हाई टेम्परेचर चाहिए, हाई बॉइलिंग पॉइंट चाहिए, यानी कि मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप का एग्जाम्पल ये होगा। अगर मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप होता तो वो वो दिखाता जिसके अणुओं के बीच सबसे कमज़ोर इंटरेक्शन है। तो सबसे कमज़ोर इंटरेक्शन कौन है? जो सिंपल हाइड्रोकार्बन है, जिसमें कोई फंक्शनल ग्रुप वगैरह प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, जो न्यूट्रल मॉलिक्यूल है। तो normal hexane, normal heptane, simple hydrocarbon है, कार्बन का चेन है दोनों, ठीक। तो मिनिमम वाला में ये हो जाता है, मैक्सिमम वाला में ये होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है, a plant cell shrinks when it is kept in a, एक पादप कोशिका, प्लांट का जो सेल है सिकुड़ जाता है जब उसे रखा जाता है किस तरह के विलयन में। पत्ता जब रखेंगे, मान लीजिए कोई प्लांट का सेल है, कुछ है, तो सिकुड़ जाएगा। कब सिकुड़ेगा, किस तरह का सॉल्यूशन में जब उसको रखेंगे? हाइपोटोनिक निम्न परासरी विलयन, हाइपरटोनिक उच्च परासरी विलयन, आइसोटोनिक सम परासरी विलयन या प्योर वाटर में, ठीक। तो जरा ऑस्मोसिस के बारे में हम जानते हैं, जरा ऑस्मोसिस क्या होता है भाई, ऑस्मोसिस क्या होता है, है ना, जरा ऑस्मोसिस को देख लें। ऑस्मोसिस में हमने यही सीखा है कि अगर दो सॉल्यूशन है, है ना, दो सॉल्यूशन है, एक है मोर कॉन्सेंट्रेशन गाढ़ा है, ठीक, एक है लेस कॉन्सेंट्रेटेड पतला है। तो हमने क्या सीखा है कि जो ऑस्मोसिस में क्या होता है कि जो मूवमेंट होता है वो less concentrated to more concentrated की तरफ होता है, पतला से गाढ़ा। सॉल्वेंट मॉलिक्यूल किधर जाता है, मोर कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन में जाता है, ठीक है। यही हो गया ऑस्मोसिस। और इसी ऑस्मोसिस को जब रोक देते हैं, इसी ऑस्मोसिस को रोकने के लिए क्या लगा देते हैं, पाई, जिसको बोलते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक। हाइपोटोनिक सॉल्यूशन है ना, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन। अब दो सॉल्यूशन है, दो सॉल्यूशन है, ठीक है, पाई वन पाई टू, ठीक। हाइपोटोनिक सॉल्यूशन क्या कहेंगे, जब एक सॉल्यूशन का, इस सॉल्यूशन का अगर ऑस्मोटिक प्रेशर का मान अगर कम होगा दूसरे वाले से, तो इसको कहेंगे हाइपोटोनिक, इसको कहेंगे हाइपोटोनिक। हाइपरटोनिक है ना, हाइपरटोनिक जब पहले वाले का, जब पहले वाले का ज़्यादा होगा दूसरे वाले से, तो इस सॉल्यूशन को कहेंगे, इस सॉल्यूशन को कहेंगे हाइपोटोनिक। जब आइसोटोनिक समपरासरी, जब दोनों का ऑस्मोटिक प्रेशर का मान बराबर होगा तो कहेंगे आइसोटोनिक और प्योर वाटर, ठीक। तो कब सिकुड़ेगा, जब, है ना, तो कह रहा है कि सिकुड़ेगा कब, जैसे पत्ता डाल दिए हम किसी सॉल्यूशन में, अगर पत्ता डाल देंगे, एक प्लांट का लीफ पत्ता डालेंगे जिसमें सेल है, प्लांट सेल है, तो सिकुड़ेगा। क्यों सिकुड़ेगा भाई? इसलिए सिकुड़ेगा क्योंकि पत-, पत्ता में जो जो है सो जो लिक्विड है, जो भी है वाटर है, लिक्विड है, वो क्या हो जाएगा, वो ज-, अगर वो, वो कब सिकुड़ेगा, जब उसका, जब एक ऐसे सॉल्यूशन में रखेंगे जो मोर कॉन्सेंट्रेटेड है, जब एक ऐसे सॉल्यूशन में रखेंगे जो मोर कॉन्सेंट्रेटेड है, गाढ़ा है, पत्ता में जो लिक्विड है जो भी है, तो क्या होगा, ऑस्मोसिस की वजह से पत्ते का लिक्विड जो है सो नीचोरा जाएगा और चला जाएगा मोर कॉन्सेंट्रेटेड में। ऑस्मोसिस प्रोसेस के, के तहत हम अपना हाथ को डालेंगे गाढ़ा नमक विलयन में, नमक सॉल्यूशन में, या गाढ़ा चीनी का सॉल्यूशन में कुछ देर तक रख देंगे हाथ, अपने हाथ को, तो मेरा हाथ का जो स्किन है वो सिकुड़ जाएगा, श्रिंक आ जाएगा उसमें। क्यों आ जाएगा? क्योंकि हमने अपने, हमारा जो, जो, जो लिक्विड है, ब्लड का जो लिक्विड का कॉन्सेंट्रेशन है, उससे मोर कॉन्सेंट्रेटेड में हमने अपना हाथ रखा है, तो क्या होगा, फ्लो जो है so less concentrated to more concentrated में गया। तो इस, इसमें जो, जो भी लिक्विड है, वाटर है या जो भी है, वो जो है सो क्या हो जाएगा, फ्लो हुआ किसमें, मोर कॉन्सेंट्रेटेड में, तो हमारा क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिक यहाँ पे सिकुड़ जाएगा, श्रिंक हो जाएगा। तो कैसे, यानी कि कैसे सॉल्यूशन में रखेंगे, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में रखेंगे, तब जो है सो वो पत्ता जो है सो सिकुड़ जाएगा, अपने से, अपने से अधिक कॉन्सेंट्रेटेड में, अपने से अधिक, अ, आइसो, ऑस्मोटिक प्रेशर वाले सॉल्यूशन में रखेंगे, तब जाके पत्ता यह आ जाएगा, सिकुड़ जाएगा। ठीक, तो ये हो जाएगा सिकुड़, हाइपर, हाइपरटोनिक। अगर वही कहता कि अगर पत्ता जो है सो फूल जाता है, पत्ता जो है सो कोई चीज़ रख दी है वो फूल गया, वो फूलेगा कब, मतलब जो है सो उसको एक ऐसे चीज़ में रखा गया है जिससे उसका कॉन्सेंट्रेशन कम है, तो बाहर वाला का कॉन्सेंट्रेशन अगर, बाहर वाला कॉन्सेंट्रेशन अगर कम होगा तो अब जो है सो फ्लो जो है सो बाहर से अंदर की तरफ आएगा, तो वो चीज़ क्या हो जाएगा, वो फूल जाएगा। तो फूल जाएगा, जब कहेगा फूल जाएगा तो लिखेंगे हाइपोटोनिक में, कहेगा सिकुड़ जाएगा तो, ए, ऑप्शन क्या होगा, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। कुछ नहीं होगा मतलब सॉल्यूशन कैसा है, आइसोटोनिक। चलिए ठीक, क्वेश्चन है the osmotic pressure of a solution can be increased by, परासरण दाब बढ़ता है किसके, किसके क्या होने से, किसको कम या बेसी करने से। तो परासरण दाब ऑस्मोटिक प्रेशर यानी पाई, जिसका फॉर्मूला होता है सी आर टी, और कॉन्सेंट्रेशन किसमें, मोलैरिटी में, क्या होता है, मोलैरिटी में। तो pi equal to, pi equal to molarity बराबर क्या होता है, सॉल्यूट बट्टा वॉल्यूम आर टी। तो अब देखिए पाई जो है सो कब बढ़ेगा, पाई कब बढ़ेगा, आयतन बढ़ने के साथ नहीं, आयतन घटेगा तब पाई बढ़ेगा, नीचा में है तो ये नहीं होगा।
Increasing number of solute molecules, number of solute molecule, यहाँ देखिए एन क्या है, एन है सॉल्यूट का मोल, और मोल मतलब नंबर, संख्या, है ना, ठीक है। तो ऊपर में है ये, तो संख्या बढ़ेगा, अणुओं की संख्या बढ़ेगा, मॉलिक्यूल्स का संख्या बढ़ेगा, तो क्या हो जाएगा, ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ेगा। दोनों ऊपर में है, बढ़ने से बढ़ जाएगा, ठीक है। तो मेरा ऑप्शन सीधा सीधा दिख रहा है मेरा, ये होगा, ठीक है ना। चलिए, डिक्रीजिंग टेम्परेचर, ताप घटने के साथ नहीं, पाई और टी क्या है, समानुपाती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, टेम्परेचर बढ़ने से बढ़ जाएगा, ठीक है ना, तो ये नहीं होगा, ठीक। तो ऑप्शन मेरा हुआ B. Low concentration of oxygen in blood and tissue of people living at high altitude is due to, अत्यधिक ऊंचाई पर रहने वाले व्यक्ति के रक्त तथा ऊतकों में ऑक्सीजन की कम मात्रा किस कारण कम हो जाती है? ज़्यादा हाइट पर रहने वाले व्यक्ति के ब्लड में ऑक्सीजन क्यों कम हो जाएगा? क्योंकि हाइट बढ़ने के साथ एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वायुमंडलीय दाब कम होता है, वायु की मात्रा घट जाती है, डेंसिटी वायु का कम हो जाता है। तो वायु का डेंसिटी कम हो जाएगा तो ऑक्सीजन का डेंसिटी कम हो जाएगा, ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी हाई एल्टीट्यूड पे, तो जाहिर सी बात है ब्लड में ऑक्सीजन की मात्रा कम किस लिए हो जाएगी, है ना, किस लिए? लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, निम्न वायुमंडलीय दाब के कारण ब्लड में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि ऊंचाई बढ़ने के साथ वायुमंडलीय दाब कम होता है, ऑक्सीजन की मात्रा घट जाती है, इसलिए नाक से ब्लीडिंग आ जाता है, पेन जो है सो पेन जो है सो पीछे से उसका स्याही निकल जाता है, खाना लेट से पकता है। ये सारे कारण किस लिए हैं? तो हाई एल्टीट्यूड पे low atmospheric low atmospheric pressure के कारण, लो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन के कारण होता है। चलिए क्वेश्चन है, what is the mole fraction of glucose in ten percent mass by mass. W A W मतलब mass by mass, glucose solution. Glucose विलयन में दस प्रतिशत ग्लूकोज है, तो ग्लूकोज का मोल प्रभाज, मोल अंश, मोल फ्रैक्शन क्या होगा? ठीक है, टेन परसेंट ग्लूकोज सॉल्यूशन है, मास बाय मास का मतलब ये हुआ कि अगर दस ग्राम ग्लूकोज है तो नब्बे ग्राम पानी है, इसका मतलब पानी ज़्यादा है, ग्लूकोज कम है, तो सॉल्यूट कौन है? ग्लूकोज है, सॉल्वेंट कौन है? पानी है, ठीक। अच्छा, ये हो गया। तो अब दोनों का मात्रा लिख लेते हैं, ठीक। तो W मतलब मास, तो डब्ल्यू जी मतलब glucose, mass of glucose, glucose का द्रव्यमान कितना है? दस ग्राम। देयरफॉर तो mass of mass of water कितना है भाई? ग्लूकोज का अगर फॉर्मूला लिख ले तो ज़्यादा अच्छा होगा, ग्लूकोज का फॉर्मूला ही लिख लेते हैं, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा? नब्बे ग्राम। अब ग्लूकोज का मोल फ्रैक्शन चाहिए, ठीक है ना। तो ग्लूकोज का मोल फ्रैक्शन कैसे निकलेगा भाई? मोल फ्रैक्शन मतलब एक्स किसका? ग्लूकोज का, सी बारह एच सिक्स का। तो ग्लूकोज का मोल फ्रैक्शन चाहिए तो ऊपर में फॉर्मूला क्या होगा? ग्लूकोज का मोल होगा और नीचे में पूरे सॉल्यूशन का मोल होगा। पूरे सॉल्यूशन में ग्लूकोज और पानी का मोल होगा। तो नीचे में ग्लूकोज का मोल और प्लस पानी का मोल, यही हो गया। यानी कि मेन हमको दो चीज़ चाहिए यहाँ पे, दोनों का नंबर ऑफ मोल चाहिए, दोनों का गिवन मास दिया हुआ है तो दोनों को उसके मोलर मास से डिवाइड करके क्या निकाल लेंगे? मोल निकाल लेंगे। ठीक, तो पहले हम निकालते हैं मोलर मास, कैपिटल एम मतलब मोलर मास किसका? ग्लूकोज का, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स का मोलर मास। कार्बन छः, बारह गुना छः प्लस हाइड्रोजन एक, एक गुना बारह प्लस ऑक्सीजन सोलह गुना छः, तो ये आएगा एक सौ अस्सी ग्राम पर मोल। ठीक है, ठीक, चलिए तो इसीलिए दूसरी तरफ अब क्या होगा, हाँ ठीक, फिर अब mass of water M H two O, molar mass of water एक गुना दो प्लस ऑक्सीजन सोलह, ये आ जाता है अट्ठारह ग्राम। दोनों का given mass divided molar mass करके क्या निकालेंगे? मोल निकालेंगे। ठीक है, तो, तो, तो एक्स मोल फ्रैक्शन ग्लूकोज, अगर पानी का पूछता तो पानी ऊपर रहता, नीचे में दोनों सेम होता। तो N, N C H two क्या होगा? गिवन मास दस, दस ग्राम बट्टा एक सौ अस्सी ग्राम, ग्लूकोज का given mass divided by molar mass. ठीक, नीचे में फिर ग्लूकोज का ten by one eighty plus water का नब्बे, गिवन मास वाटर का नब्बे और उसका मोलर मास अठारह। ठीक है ना, तो इस तरह से इसको सॉल्व करके निकल जाएगा जीरो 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 अठारह पंचे नब्बे, है ना। तो एक बट्टा अठारह और ये हो गया एक बट्टा अठारह प्लस पाँच, तो एक बट्टा अठारह और इसको एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा अठारह, अठारह प्लस नब्बे। ठीक, और देखते हैं, और देखते हैं, तो एक बट्टा अट्ठारह मल्टीप्लाई का साइन देंगे तो ये अट्ठारह ऊपर चला जाएगा और नब्बे अट्ठारह एक सौ आठ हो जाएगा, अट्ठारह अट्ठारह कट गया तो बचा एक बट्टा एक सौ आठ, जिसको डिवाइड करने पर कितना आएगा, तो ये कितना लगभग आ जाएगा, ये वाला आ जाएगा जीरो पॉइंट। चलिए।